हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राजीव कुमार गुप्ता है दोस्तों, और आप देख रहे हैं Gardening Sekhoo. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, आज हमारा टॉपिक है गोबर से खाद कैसे बनाएँ, जो कि बिल्कुल कच्चा गोबर होता है, यानी कि जो फ्रेश गोबर होता है। आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बिल्कुल ही फ्रेश गोबर है जो कि मैंने अपने आसपास ही खेतों में से लिया है ये। तो आपके पास अगर कहीं से ये ऐसा गोबर मिल जाए और आपको नहीं मालूम कि ये इसको कंपोस्ट किस प्रकार से इसकी हम बना सकते हैं, क्योंकि जब तक हम इसकी कंपोस्ट इसको नहीं बनाएंगे तब तक ये यूज़ करने के काबिल नहीं होगा। अगर इसको आप ऐसे ही डाल देंगे तो आपकी जितनी भी प्लांट्स आपने लगा रखे हैं ये उनको नुकसान पहुंचाएगा और आपके प्लांट बेकार हो जाएंगे। तो इसीलिए अब हम इसका फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं, जो कि आप घर पे ही आसानी से बना सकते हैं। तो ये विधि जो है आप इसको शुरू से लेके आखिर तक देखें, तभी ये आपकी समझ में आएगा कि हमने क्या करना है। आपने इस प्रकार की बाल्टी ले लें, डब्बा सा, कोई भी बड़ा, यानी कि उसके अंदर 20 या 40 लीटर पानी आ जाए। और आपने ये देख सकते हैं, मैंने खाद जो है थोड़ी सी ही ली हुई है, यानी कि गोबर जो है ज़्यादा नहीं लिया हुआ मैंने, ये थोड़ा ही है, देखने में आपको ऐसा लग रहा होगा। तो हम इसी से ही बहुत सारा जो है फर्टिलाइज़र बनाने वाले हैं। और साथ ही साथ जो सी ये मिट्टी आप देख रहे हैं, ये मिट्टी जो है पीपल के पेड़ के नीचे की ली हुई है। पीपल का पेड़ और बड़ के पेड़ के अंदर जो है काफ़ी सारे बैक्टीरिया जो है मिट्टी ठंडी रहने की वजह से, ऑक्सीजन ज़्यादा होने की वजह से वहाँ आ जाते हैं। तो ये बैक्टीरिया इसके अंदर भरपूर मात्रा में होते हैं। तो आपको एक मग जो है इसका भी लेना है, या पीपल का पेड़ के नीचे की या बड़ के। और एक अब इसमें डालेंगे अंजाइन, ये जो कि मैंने बनाया है, दाल से बनाया हुआ अंजाइन है, जो कि ये भी मैंने घर पे ही बनाया है दालों से। आप इसका वीडियो अगर देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं, इसका लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये सब चीज़ें जो हैं अगर आप अपने घर पे ही बनाएंगे और आपके जो ऑर्गेनिक जो चीज़ें यूज़ करेंगे तो आपके जो प्लांट हैं वह भी हेल्थी रहेंगे और आपको इनके अलावा फिर किसी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत ही नहीं है। आपकी टेंशन जो है सारी की सारी ये ख़त्म कर देंगे। और ये एक बोतल जो है आपकी छः महीने चल जाती है। तो यही फर्टिलाइज़र हम इसके अंदर जो है एंजाइन इस फर्टिलाइज़र में यूज़ करेंगे। तो आपने करना क्या है उसके बारे में मैं आपको अब आगे डिटेल में बता देता हूँ। तो आपने सबसे पहले तो इसके अंदर जो है ये देखें आप, ये थोड़े से मैं आलू के छिलके और केले के छिलके हैं जो वो है डाल रहा हूँ छोटे पीस करके, ठीक है ना। अगर आपके पास कोई किचन वेस्ट भी है तो आप वो वो भी इसमें थोड़ी बहुत डाल सकते हैं, उसका कोई नुकसान नहीं है। अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, थोड़ा सा पहले पानी डालेंगे।
और ये मिट्टी डालेंगे और अंजाइन डालेंगे। तो इस मिट्टी को आप जो है वहीं से लें जहाँ से मैंने आपको बताया, या तो पीपल के पेड़ के नीचे की या बड़ के पेड़ के नीचे नीचे की, क्योंकि इनके अंदर ऑक्सीजन वो प्रोवाइड करते हैं, वो छोड़ते हैं, प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर जो बैक्टीरियाज हैं वह बहुत ही अत्यधिक लाखों करोड़ों के हिसाब से वहाँ होते हैं। तो ये मिट्टी आप ज़रूर डालें, इस बात का आप ध्यान रखें। इससे होगा यह कि जो आपका फर्टिलाइज़र है वो काफ़ी जल्दी से तेज़ी के साथ प्रोसेस उसका चालू होगा और वह जल्दी से बन जाएगा। यानी कि आपको पंद्रह दिन के अंदर ये रेडी हो जाएगा। तो आप ये अपनी जो है इसको फर्टिलाइज़र को प्लांट्स में यूज़ कर सकते हैं। तो इसको फास्ट प्रोसेस करने के लिए हम ये कह सकते हैं कि आप अगर मिट्टी डाल देंगे तो ये फास्ट प्रोसेसिंग इसकी चालू हो जाएगी। अब ये एंजाइन आप देख सकते हैं, इसमें गैस अभी भी बनी पड़ी है, ये गैस आप देख सकते हैं। तो ये एंजाइन जो है बहुत ही पावरफुल है, इसलिए भी हमें इसको भी थोड़ा ही इस्तेमाल करना है। आप देख सकते हैं गैस कैसे बाहर निकल रही है। तो इसके बारे में भी मैं आपको जो है वीडियो का लिंक ऊपर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, आप ये ऊपर देख सकते हैं और इसको वीडियो को देखकर ये घर पे ही बना सकते हैं। अब इसके अंदर हम जो है थोड़ा सा पानी मिक्स करेंगे जिससे कि ये थोड़ा गोबर भीग जाए। और ये एंजाइन हम जो लेंगे, आप देख सकते हैं, मैं एंजाइन आपको बता रहा हूँ कितना लेना है आपने। अगर आप, आपके पास एंजाइन ये नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो आप तब भी कोई चिंता ना करें, आप इसमें सिर्फ पानी डाल दें खाली। मेरे पास ये एंजाइन है तो मैं डाल रहा हूँ क्योंकि इसके साथ जो इसके अंदर बैक्टीरिया बन चुके हैं अच्छे वाले, वो और इसमें मिल जाएंगे तो जो इसका प्रोसेस है वो मैंने आपको पहले बताया और फास्ट हो जाएगा। तो इसका भी ये बस सिर्फ इतना ही फंक्शन है इसके अंदर, और ज़्यादा कोई फंक्शन नहीं है। आप थोड़ा इसको हिला लें और आपने ये सारा का सारा इसमें नहीं डालना है ऐसे, मैं आपको बता रहा हूँ। आपने ये जो है इसको पहले हिलाने के बाद अच्छे से जो है बाल्टी में मिक्स करना है, जो आपने ये पानी लिया हुआ है, ठीक है ना। तो इसको भी ज़्यादा ना डालें क्योंकि ये भी काफ़ी फास्ट होता है, अगर ज़्यादा डल गया तो आपके जो प्लांट्स हैं उनको नुकसान भी पहुंच सकता है। तो अब इसको थोड़ा सा अच्छे से अब मिक्स करें इस पानी के अंदर। अब आपने इसका जो है मगा लेना है ऐसे करके, और इसके अंदर आप पानी डालना है।
और अब आपने पानी इसमें इतना ही डालना है कि जिससे कि आपका ये जो गोबर है वो भीग जाए। जितना भी मटेरियल आपने इसमें डाला है, आलू वगैरह डाले हैं, जो मैंने केले के छिलके डाले हैं, वो सब इसके अंदर भीग जाए। और जो ये मोटी आपके जो मोटे डले हैं जो गोबर के सूखे हुए हैं, वह भी थोड़ी टाइम बाद ये जो है टूट जाएंगे ईज़िली, इसमें मतलब मेल्ट हो जाएंगे। थोड़ा सा आप हिलाने के बाद इसको जो है आपने इसको कम से कम अब चार पाँच घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, जिससे कि इसके जो है डले वगैरह जो हार्ड गोबर है आपका वो नरम पड़ जाए, क्योंकि अगर वो नरम होगा तो उसमें प्रोसेसिंग जो है अच्छे से होगी। तो आप एक बार अच्छे से इसको मिला दें जितना आप मिला सकते हो। अब आपने इसको जो है कुछ टाइम के लिए ढक के रख दें। अब आपने इस बात का एक और ध्यान रखना है, मैं आपको जो है मेरे ध्यान में आया, आपने इसको धूप में नहीं रखना है, ठीक है ना। और आपने इसको रखना है तो छाया में ही रखना है। तो ये पानी डाल के हम इसके अंदर मिक्स करेंगे इसको। तो अभी फ़िलहाल के लिए हम इसको अब ढक कर रख देते हैं। हमने चार से पाँच घंटे के लिए इसको ढक के रखना है और किसी ऐसी चीज़ से ढक के रखें जिससे कि आपका ये अच्छे से ढक जाए। अब मैंने, मेरे पास ये ढक्कन था इसी का डब्बे का, तो मैं इसको रख देता हूँ और इसके ऊपर मैं जो है एक थोड़ा सा वेट भी रख देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये मैंने इसके ऊपर एंजाइन की बोतल रख दी है जो दो लीटर की है। आप कोई ईंट का टुकड़ा भी रख सकते हैं। अब ये चार पाँच घंटे के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये जो है किस हालत में आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि ये जो है किस कंडीशन में है। अब आपने इसके अंदर जो है अच्छे से घुमाकर इसको जो है और थोड़ा सा पतला कर दें आप, ठीक है ना, किसी डंडे की सहायता से, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। और मैं आपको ये बता दूं, जो मैं ये फर्टिलाइज़र बना रहा हूँ, ये जो फर्टिलाइज़र है इसको डालने के बाद आपके प्लांट्स को किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। आपको किसी भी तरह की कंपोस्ट की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह के किसी भी तरह के पेस्टिसाइड वगैरह की ज़रूरत नहीं है, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यही जो है आपका फर्टिलाइज़र जो है तीन से चार महीने तक ईज़िली आपका वर्क करेगा। मगर आपने इसको रखना छाया के अंदर ही है, किसी ऐसी जगह पर जहाँ पर धूप बिल्कुल भी ना आती हो, यानी कि आप इसको इंडोर कहीं रख दें या फिर किसी दीवार के साथ में आप शेड के नीचे रख सकते हैं, मगर आपने इसको धूप में नहीं रखना है और हमेशा ढक के ही रखें। तो अब ये सारा पानी आप इसके अंदर डाल दीजिए जो आपने एंजाइन डाला हुआ था। और अब आपको इसको भी जो है ढक कर रखना है कम से कम पंद्रह दिन के लिए। और बीच में इसके आपने इसको हिलाते ज़रूर रहना है। एक बार आप सात आठ दिन के बाद इसको खोलें, हर चार पाँच दिन के बाद आप इसको एक बार हिला दें डंडे से, और आप मैक्सिमम जितना हो सके इसको बंद कर दें।
और आपने एक बात का और ध्यान रखना है, मैं अभी इसके अंदर मेरे पास अवेलेबल नहीं है गुड़, जो गुड़ होता है खाने वाला मीठा गुड़, वो आप बाज़ार से लाएं और 200 ग्राम इसके अंदर, आप ये 20 लीटर के हमारा ये बाल्टी है उसके लिए 200 ग्राम गुड़ है जो सफिशेंट है, तो वो आप इसके अंदर लाकर ज़रूर मिला दें। तो मैं वो मिला दूँगा इसके अंदर। अभी फ़िलहाल मैं इसको ऐसे ही रख रहा हूँ, पर आप गुड़ ज़रूर मिला दें। गुड़ मिलाने से ही इसकी प्रोसेसिंग है जो स्टार्ट होगी। तो इसके बाद अब आपने इसको पंद्रह दिन के लिए रखना है ढककर, और बीच बीच में आपने हर चार पाँच दिन के बाद इसको हिलाना है। तो चलिए हम इसको रख देते हैं और आगे का प्रोसेस देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप पंद्रह दिन के बाद जो इसका रिज़ल्ट है वो अब आप देख रहे हैं। फाइनल रिज़ल्ट जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वो ये है। तो आप देख सकते हैं ये पंद्रह दिन हो गए इसको पड़े हुए। तो आप ये देखिए, आप इसके अंदर गुड़ मैंने लाके डाल दिया था और आप इसका कलर भी देख सकते हैं, डार्क येलो हो गया है। अब इसको हम थोड़ा सा हिलाएंगे तो आप देखेंगे कि ये जो नीचे जो गोबर हमारा बैठ गया है वो भी इसके अंदर हम मिक्स कर देंगे, क्योंकि अभी वो अच्छे से मेल्ट हो गया होगा और तैयार हो गया होगा। तो ये देखिए आप, इसमें गोबर मिलने से ये ग्रीन ग्रीन सा होता जा रहा है, ब्लैकिश। तो जितना आप इसको मिलाएंगे वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। तो आप इसको अच्छे से मिला दीजिए एक दो बार। अब आप देख सकते हैं ये बिल्कुल मिट्टी के कलर जैसा हो गया है। अभी आपका इंजाइन जो, ओ, सॉरी, ये फर्टिलाइज़र है ये बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब आप इसके अंदर जो है पूरी की पूरी बाल्टी को पानी से भर दीजिए, क्योंकि ये आपकी जो 20 लीटर की बाल्टी है ये आपकी छः महीने चल जाएगी, ठीक है ना। तो आपने इसके अंदर यानी कि 20 लीटर का जो आपका ये बाल्टी तैयार हुई है, अब आप इसको 200 लीटर वाटर में यूज़ कर सकते हैं। आप इसकी जो है क्वांटिटी दे नोट कर लीजिए कि आपको ये 20 लीटर की बाल्टी 200 लीटर पानी में यूज़ करनी है, ठीक है ना। तो बाबा आप एक बार इसको पानी डालने के बाद अच्छे से मिला दें, जिससे कि इसके अंदर बैक्टीरिया जो है वो चारों तरफ इसके अंदर मिक्स हो जाए। अब मैं आपको जितने भी आपके सब्जी के प्लांट हैं, फ्लावर के प्लांट हैं, या फिर आपके पास कोई बोनसाई है या कोई ट्री है, किसी भी प्रकार के प्लांट आपके पास हैं, या आपकी कोई बेल वाली सब्जियां आपने लगा रखी हैं, जैसे अंगूर हो सकता है और अपना साथ में घिया हो सकती है, कद्दू हो सकता है, तोरी हो सकती है, तो आप इन सब चीज़ों में इसको किसी भी प्रकार के प्लांट में, अब आप ये देख सकते हैं क्वांटिटी इसकी मैं कितनी ले रहा हूँ, ये कोई दो ढाई सौ ग्राम के करीब लगभग है, जो कि मैं इस बाल्टी में डालकर इसको यूज़ करूँगा। ये मेरे पास जो बाल्टी है नीचे ये दस लीटर की है, आप देख सकते हैं।
तो इसके अंदर हमने थोड़ा सा डाल लिया है। अब बाकी मैं इसमें पानी और भर लेता हूँ, क्योंकि मैंने आपको पहले ही स्टार्टिंग में बताया था कि आप इसको ज़्यादा यूज़ ना करें। ज़्यादा अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको प्लांट हैं जो वो जल भी सकते हैं। अब मैं इनको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ और सभी प्लांटों में मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपके अपने सभी प्लांटों में इसको डालने वाला हूँ। अब इसके बाद मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपने ये सभी प्लांटों के अंदर हर पंद्रह दिन के बाद आप इसको थोड़ा थोड़ा डाल दें, जितने कहीं मैं डाल रहा हूँ। यानी कि एक मग्गा मैं ले रहा हूँ इसके अंदर, तो मैं सब में तीन तीन प्लांट्स में ये डाल दूँगा। तो आपने भी ठीक इसी प्रकार डालना है, क्योंकि ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आप के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप ये देख सकते हैं मैंने नीचे ये थोड़े साग पालक वगैरह जो लगा रखा है उसमें भी डाल रहा हूँ मैं। और ये मैंने जो लगा रखे हैं मूली वगैरह के प्लांट, वो उनमें भी डाल रहा हूँ। और आप ये देख सकते हैं गोभी के ब्रोकली सब इसी में मैंने लगा रखी हैं। और ये मेरे अमरूद का प्लांट है और ये मेरे जो हैं आप देख सकते हैं हार सिंगार का और गुलदस्ते के प्लांट में डाल रहा हूँ। ये गेंदे का है। तो आप देख सकते हैं मैं सभी में डाल रहा हूँ। ये मिर्च के प्लांट्स हैं। तो सभी में आप इस प्रकार से, मैं किसी भी प्लांट को नहीं छोड़ने वाला हूँ, मैं सभी में डाल रहा हूँ। तो इससे क्या हुआ कि हमारे जो प्लांट्स के अंदर जितने भी न्यूट्रिशंस चाहिए वो अब इसके अंदर आ चुके हैं, क्योंकि जो हमने दाल का एक एंजाइम जो इसमें डाला था उसमें भी न्यूट्रिशंस बहुत ज़्यादा थे, माइक्रो न्यूट्रिशंस थे। और साथ ही साथ हमने जो इसके अंदर गोबर डाला है उसमें तो आप जानते ही हैं कि सभी प्रकार के न्यूट्रिशंस हैं जो कि हमारे प्लांट्स के लिए अच्छे होते हैं। तो फ्रेंड्स इसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपने देखा प्रोसेस कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ गोबर लेके आना है। आपको कहीं से भी आप गोबर गाय का आपको मिल जाए थोड़ा सा आप ले आएँ और उससे आप घर में ईज़िली इनको बना सकते हैं और अपने घर में ऑर्गेनिक तरीके से आप अच्छी हेल्थी सब्जियां और फ्लावरिंग के लिए अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आप ये देख सकते हैं प्लांट पीला पड़ गया है, पत्ते सूख रहे हैं, आप देख सकते हैं। तो यह भी अच्छे हो जाएंगे इससे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपने सीख लिया होगा कि हम घर के अंदर गोबर के साथ कैसे फर्टिलाइज़र बनाकर उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर उसके बाद भी आपको कोई परेशानी आती है, दिक्कत आती है तो हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, तो मैं आपकी परेशानी का हल आपको ज़रूर ज़रूर बता दूंगा। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, मेरे नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार कीजिए। Thank you for the watching my video.